हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माई यूट्यूब चैनल, चलिए सुरू करते हैं आज की मोटिवेशनल स्टोरी, अगर आपको स्टोरी पसंद आए तो प्लीज मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और सेर जरूर कीजिए, चलिए सुरू करते हैं, एक व्रद्ध व्यक्ति अ उसका चार वर्षिय पोता एक साथ डिनर टेबल पर खाना खाते थे, लेकिन व्रद्ध होने के कारण उस व्यक्ति को खाने में बड़ी दिक्कत होती थी, कभी मटर के दाने उसकी चम्मस से निकल कर फर्स पर बिखर जाते, तो कभी हाथ से दूद छलक कर मेच पोस पर गिर हमें इनका कुछ करना पड़ेगा, लड़के ने कहा, बहु ने भी हां में हां मिलाई, और बोली आखिर कब तक हम इनकी वजह से अपने खाने का मज़ा किरकिरा करते रहेंगे, और हम इस तरह चीजों का नुकसान होते हुए भी नहीं देख सकते, अगले दिन जब खाने का वक्त हुआ, तो बेटे ने एक पुरानी मेज को कमरे के कोने में लगा दिया, अब बुड़े पिता को वही अकेले बैट कर अपना भोजन करना था, यहां तक कि उनके खाने के बरतनों की जगा एक लकड़ी का कटोरा दे दिया गया था, ताकि अब और बरतन ना तूट दिखाई देते, यहां देखकर भी बहु बेटे का मन नहीं पिगलता, वो उनकी छोटी से छोटी गलती पर धेरो बाते सुना देते, वहां बैठा बालक भी यहां सब बड़े ध्यान से देखता रहता, और अपने में मस्त रहता, एक रात खाने से पहले उस छोटे बालक को उसके माता पिता ने जमीन पर बैठ कर कुछ करते हुए देखा, तुम क्या बना रहे हो, पिता ने पूछा, बच्चे ने मासूमियत के साथ उत्तर दिया, अरे मैं तो आप लोगों के लिए एक लकड़ी का कटोरा बना रहा हूँ, ताकि जब मैं बड़ा हो जाओं, तो आ पुना अपने काम में लग गया, पर इस बात का उसके माता पिता पर बहुत गहरा असर हुआ, उसके उनके मुह से एक भी सब्द नहीं निकला और आखों से आसू बहने लगे, वो दोनों बिना बोले ही समझ चुके थे, कि अब उन्हें क्या करना है, उस रात को वो अपने बुड़े पिता को वापस डिना टेवल पर ले आए, और फिर कभी उनके साथ अबद्र वहवार नहीं किया, दोस्तों हम अक्सर अपने बच्चों को नैतिक सिक्षा या मोरल वैल्यूस देने की बात करते हैं, पर हम ये भूल जाते हैं कि असल सिक्षा सब्दों में नहीं ह तो बच्चा भी ऐसा ही सीखता है, इसलिए कभी भी अपने पेरेंट्स के साथ ऐसा वहवार ना करें कि कल को आपकी संतान भी आपके लिए लकडी का कटोरा तैयार करने लगे